Taxonomy and ecology of thrips. जैसे हमने जैसिड्स का जिक्र किया जो कि सकिंग पेस्ट थे और कॉटन क्रॉप को सवियर डैमेज कॉज करते हैं, इसी तरीके से थ्रिप्स भी सकिंग इंसेक्ट्स हैं, ये भी कॉटन क्रॉप को सवियर डैमेज कॉज कर सकते हैं। अब ये जो इंसेक्ट्स हैं इनका साइज काफ़ी छोटा होता है और स्टैंडर्ड जो मॉर्फोलॉजिकल मेथड्स हैं उनके ज़रिए इसकी जो आइडेंटिफिकेशन है ये काफ़ी चैलेंजिंग होती है, क्योंकि इनके अंदर एक तो काफ़ी मॉर्फोलॉजिकल वेरिएशन है, एक इनका साइज छोटा होता है। उसके बाद there is also a considerable variability leading to many species being misidentified, क्योंकि इनके अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी है। इस वेरिएबिलिटी की वजह से जो इसकी डिफरेंट फॉर्म्स हैं, बहुत सारे टेक्सोनॉमिस्ट इसकी डिफरेंट फॉर्म्स को डिफरेंट स्पीशीज कंसीडर कर लेते हैं। इस वजह से मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन इनकी चैलेंजिंग है। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत सारे जो मोलेकुलर मेथड्स हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि जहां पे मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन फेल हो जाती हैं या प्रॉब्लमेटिक हो जाती हैं, वहां पे हम मोलेकुलर टूल को इस्तेमाल करके तो स्पीशीज की डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं, स्पीशीज को सेपरेट कर सकते हैं। अब अगर हम इनकी क्लासिफिकेशन के बारे में बात करें तो ये फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करते हैं, इनकी क्लास इंसेक्टा है, इनका जो ऑर्डर है थाइनोसॉप्ट्रा और इनकी जो फैमिली है थेरिप्सिडी। अब ये जो इंसेक्ट्स हैं इनके जो विंग्स होते हैं वो फ्रिंज विंग्स हैं। उसके अलावा ये बहुत सारे जो वायरसेस हैं उनको ट्रांसमिट कर सकते हैं, यानी ये वेक्टर का काम करते हैं। उसके अलावा ये मुख्तलिफ जो प्लांट्स हैं उनके ऊपर फीड कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि इनकी जो होस्ट रेंज है वो काफ़ी बड़ी है, ये स्पेसिफिक नहीं है किसी एक स्पेसिफिक प्लांट के लिए, बल्कि ये बहुत सारे डिफरेंट किस्म के प्लांट्स के ऊपर फीड कर सकते हैं। लेकिन आमतौर पर they prefer tender parts of the plants such as buds, flowers and new leaves. Although के ये पौधों के मुख्तलिफ हिस्सों के ऊपर फीड कर सकते हैं, लेकिन इनकी कोशिश होती है कि नरम पत्ते जो बड्स हैं या जो फ्लावर्स हैं उनके ऊपर ये फीड करें। उसके अलावा ये प्लांट के टिश्यूज के ऊपर भी फीड कर सकते हैं। अब ये देखा गया है कि जब इनके जो लार्वी हैं, इनके जो अर्ली स्टेजेस हैं, इनके जो निम्फल स्टेजेस होती हैं, जब ये अपनी जो फूड रेंज है उसको बढ़ाते हैं तो उससे इनकी जो डेवलपमेंट है वो बेहतर तरीके से हो सकती है। इनकी जो डेवलपमेंटल स्टेजेस का जो टाइम है ये डिपेंड करता है कि इन्होंने कौन सी फीडिंग स्ट्रेटेजी अपनाई है। अगर फील्ड के अंदर जो प्रे है या इनका जो फूड है जिसके ऊपर इन्होंने फूड करना होता है, इनके पसंदीदा प्लांट्स या पत्ते जिनके ऊपर इन्होंने फीड करना होता है वो अवेलेबल है, तो फिर इनकी जो डेवलपमेंटल स्टेजेस है वो तेज़ी से कंप्लीट होती हैं और ये तेज़ी से रिप्रोड्यूस करके अपनी तादाद को बढ़ा लेते हैं। उसके अलावा जो फीमेल्स हैं, अगर ये अच्छी खुराक खाती है, यानी इसको यंग टेंडर्स मिलते हैं और फ्लावर बर्ड्स मिलते हैं, तो जो फीमेल है उसकी जो बर्थ रेट है वो बढ़ जाता है, यानी एग प्रोड्यूस करने की एबिलिटी बढ़ जाती है उसकी, और उसकी जो लाइफ है वो भी इंक्रीज कर जाती है। इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे लाइफ साइकिल दिखाया गया है। यहाँ पे एक जो अडल्ट फीमेल है ये तकरीबन 30 टू 40 डेज सर्वाइव करती है। उसके बाद ये एग ले करती है। ये जो एग्स हैं they lay inside the plant tissues, और तकरीबन 2 से 4 दिनों के बाद ये जो एग्स हैं इनकी हैचिंग होती है, और हैचिंग के बाद इनमें से पहला इंस्टार निकलता है। ये जो पहला इंस्टार है ये तकरीबन 1 से 2 दिन के अंदर नेक्स्ट स्टेज के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, जो कि सेकंड इंस्टार है। अब सेकंड इंस्टार जो है ये 2 से 4 दिनों के अंदर नेक्स्ट स्टेज के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। Next stage pre pupae stage है, जिसका जो लाइफ स्पैन है वो 1 से 2 दिन है, और उससे जो नेक्स्ट स्टेज है वो प्यूपी, प्यूपी 1 से 3 दिन तक रहता है। उसके बाद ये अल्टीमेटली अडल्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरीके से ये अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं। आमतौर पर ये जो दो स्टेजेस हैं यानी प्री प्यूपी और प्यूपी, ये सॉइल के अंदर कंप्लीट होती है। अगर इस स्लाइड के अंदर हम देखें तो इस स्लाइड के अंदर क्लियरली इस बात को नोटिस किया जा सकता है कि इनकी जो दो स्टेजेस हैं यानी प्री प्यूपी स्टेज और प्यूपी स्टेज, ये सॉइल के अंदर या जो ज़मीन के ऊपर लीफ लिटर है वहां पे इसकी कंप्लीशन हो रही है। अब अगर हम इन इंसेक्ट्स के डैमेज की बात करें तो ये कॉटन प्लांट्स या जो इनके होस्ट प्लांट्स हैं उनको सवियर डैमेज काज करते हैं। ये जो कॉमन ग्रीन हाउसेस के अंदर, ये एक्सेप्शनली इंक्रीज पॉपुलेशन साइज, जब इनका अटैक होता है और फूड अवेलेबल होती है तो ये तेज़ी से अपनी पॉपुलेशन को इंक्रीज करते हैं। उसके अलावा इनकी पॉपुलेशन इंक्रीज आमतौर पर इस वजह से भी होती है कि अगर जिस जगह पे ये मौजूद है वहाँ पे इनके नेचुरल प्रीडेटर्स अवेलेबल नहीं है तो फिर भी इनकी तादाद तेज़ी से बढ़ती है। उसके अलावा इनके अंदर एक और मैकेनिज्म है जिसकी वजह से ये अपनी पॉपुलेशन को तेज़ी से बढ़ाने की सलाहियत रखते हैं, वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। यानी ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ज़रिए भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। उसके अलावा अगर फूड अबंडेंट है तो फिर ये अपना रेट ऑफ रिप्रोडक्शन इंक्रीज कर लेते हैं और बड़ी तेज़ी से ये फील्ड के अंदर अपनी तादाद को बढ़ाते हैं और क्रॉप को सीवियर डैमेज काज कर सकते हैं। यहाँ पे इस स्लाइड के अंदर दिखाए गए हैं कि इसके फीडिंग के बाद जब पत्तों के ऊपर ये फीड करते हैं, वहाँ से सैप को सक करते हैं तो प्लांट्स के अंदर जो सिम्टम्स नजर आते हैं वो इस स्लाइड के अंदर दिखाए गए हैं। उसके अलावा ये जो Thrips हैं ये जो कमर्शियली इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं उनको डैमेज करते हैं। कुछ Thrips ऐसे भी हैं जो गाल्स बनाते हैं और पौधे के जो टिश्यूज हैं उनको डैमेज करते हैं। यहाँ पे भी दिखाया गया है कि ये जो इंसेक्ट्स हैं ये पौधे को सीवियर डैमेज काज करते हैं। अब इनको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं? इनको कंट्रोल करने के लिए हम मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज का इस्तेमाल करते हैं। एक तो इनको कैप्चर करने के लिए हम ब्लू और स्टिकी ट्रैप्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि यहाँ पे इस स्लाइड के अंदर दिखाया गया है। उसके अलावा हम मुख्तलिफ किस्म के स्प्रे का इस्तेमाल कर सकते हैं, मुख्तलिफ किस्म के सोप्स जो है उनका इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा आम तौर पर यह देखा गया है कि ये जो मल्चेस हैं यानी ग्राउंड के ऊपर जो लीफ लिटर होता है वहाँ पे इनके प्री प्यूपी और प्यूपी मौजूद होते हैं। हम उनको कंट्रोल करके तो इनकी पॉपुलेशन को कम कर सकते हैं।